space junk, अंतरिक्ष मलबा के बारे में आप लोगों ने सुना होगा और इस तरह का आप लोग देख सकते हैं। मलबा यानी कि आप लोग कचरा कह सकते हैं, अनुपयोगी कचरा जिसका कोई उपयोग ही ना बचा हो। अब आप देखिए, आप लोग कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान ले आते हैं, उसका उपयोग कर देते हैं, जब वो खराब हो जाता है तो वो भी तो आप लोगों के लिए कचरा बना रहता है ना। तो उसी तरह से आप लोग space में भी कचरा देखते हैं, बहुत सारे आप देखते हैं, आप लोग उपग्रह भी भेजते हैं और फिर आप देखते हैं कि वो एक समय के बाद डेड हो जाते हैं, काम के नहीं रहते हैं, उपयोग के नहीं रहते हैं। या फिर आप देखिए प्राकृतिक उपग्रह भी होते हैं, वहां भी बहुत सारे आप देखें कि क्षुद्र ग्रह होते हैं, इस तरह के, तो उन्हीं की बात की जा रही है। तो आप देखेंगे space junk से संबंधित मुद्दे और पृथ्वी की कक्षा में इसके संभावित खतरे बढ़ते जा रहे हैं। और हाल ही में नासा, ये नासा क्या है? अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, और इसकी और भारत की अंतरिक्ष एजेंसी क्या है? इसरो। तो नासा की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे इसकी स्थापना की बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में और इसका हेडक्वार्टर आपको कहां देखने को मिलेगा? वॉशिंगटन डीसी। अगर इसरो की बात करें तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है और इसकी स्थापना 16 अगस्त कितना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में बेंगलोर कर्नाटक में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें आप देखेंगे कि नासा ने के वैज्ञानिकों और कुछ अन्य विशेषज्ञों ने इस समस्या से निपटने के लिए कानूनी रूप से बाध्यकारी एक संधि की मांग की है। और एक आंकड़े के मुताबिक हमारे ग्रह के आसपास का क्षेत्र तेजी से भीड़भाड़ वाला होता जा रहा है, जिसमें वर्तमान में कक्षा में 9000 उपग्रह हैं और पूर्वी दक्षिणी वेधशाला में भविष्यवाणी की है कि यह संख्या 2030 तक 75,000 तक पहुंच सकती है। और आप लोग देखते रहते हैं ना, सुनते भी रहते हैं कि इस एजेंसी ने इतने उपग्रह भेजे, इस एजेंसी ने इतने उपग्रह भेजे, तो संख्या तेजी से बढ़ रही रही है। और अंतरिक्ष में मलबा दो तरह का होता है, एक प्राकृतिक होता है, एक मानव निर्मित होता है। प्राकृतिक मलबा में देखें आप लोग, प्राकृतिक कचरे में देखें तो क्षुद्र ग्रह हो गए, धूमकेतु हो गए, उल्कापिंड हो गए। जबकि मानव निर्मित मलबों में देखें तो ऐसे अंतरिक्ष मलबे आते हैं जो हम मानव इंसानों द्वारा भेजे गए अंतरिक्ष यानों या उपग्रहों की समय अवधि पूरा हो जाने के बाद भी गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी का चक्कर लगाते रहते हैं। अब होता क्या है कि मलबा और सक्रिय अंतरिक्ष यान दोनों ही अंतरिक्ष में काफी तेजी से गति से चलायमान होते हैं। ऐसे में अगर किसी छोटे से टुकड़े से भी टक्कर होती है तो परिणाम इसका भयानक होने की संभावना होती है।
अब आप लोग रोड पर देख लीजिएगा, जिस तरह से आप लोग देख रहे हैं कि रोड पर एक तरफ आप चलते हैं, दूसरी पर सामने से आ रहे, आ रहा जो भी वाहन होता है वो चलता है। मान लीजिए कि अगर उसके बीच छोटी सी भी अगर आप सोचिए कि तेजी से वाहन चल रहा है और छोटा छोटा सा भी अगर गड्ढा आ जाता है, कुछ वस्तु टकरा जाती है, तो आप देखते हैं कि दुर्घटना हो जाती है। तो उसी तरह से आप देखिए अंतरिक्ष में भी चल रहे हैं अपनी अपनी स्थिति में, अगर थोड़ी सी भी गलती हुई, थोड़ी सी भी आप देखिए यहां से वहां हुआ, टकरा जाता है, ठीक है, एक्सीडेंट हो जाता है। और साल 2021 की शुरुआत में आईएसएस पर लगे 17 मीटर लंबे कनाडाई रोबोटिक सिस्टम ने से एक अंतरिक्ष मलबा टकरा गया था और इस टक्कर की वजह से रोबोटिक सिस्टम में एक छेद हो गया था। हालांकि इस घटना के बावजूद यह सिस्टम निर्बाध रूप से काम करता रहा और मौजूदा वक्त में अंतरिक्ष में लगभग 27,000 मलबे के टुकड़े ऐसे हैं जिन पर नासा द्वारा नजर रखी जा रही है। इसके अलावा भी अंतरिक्ष में तमाम छोटे-छोटे टुकड़े ऐसे हैं जिन पर निगरानी रखना मुश्किल है, लेकिन सच्चाई यह है कि इन मलबों की वजह से इंसानों की उड़ानों और रोबोटिक मिशन को खतरा पैदा होने की संभावना बनी रहती है। तो यही है आपका space junk या आप देखिए अंतरिक्ष मलबा, ठीक है। यहाँ आप लोगों को दिखाई भी दे रहा है, देख रहे हैं। इस तरह के शब्दों के बारे में जरूर सामान्य एक रखा करिएगा, पूछ लेता है कई बार प्रीलिम्स में कि space junk किससे संबंधित है, ठीक है।